पहले आप अपने यूट्यूब चैनल को किसी को शेयर करते थे सब्सक्राइब करवाने के लिए, तो पहले आप या तो उसको अपना नेम बताते थे या फिर अपने यूट्यूब चैनल का लिंक कॉपी करके उसको शेयर करते थे, चाहे वो व्हाट्सअप हो, इंस्टाग्राम हो, कहीं पर भी शेयर करते थे तो लिंक शेयर करते थे। बट अब आपको किसी को अपने यूट्यूब चैनल का नेम बताने की जरूरत नहीं है, लिंक शेयर करने की भी जरूरत नहीं है। एक न्यू वे आ चुका है, अब आप अपने यूट्यूब चैनल का क्यूआर कोड सेंड कर सकते हो। इस क्यूआर कोड से आप अपने बहुत सारे सब्सक्राइबर भी इंक्रीज कर सकते हो। वो कैसे कर सकते हो वीडियो के एंड में बताऊंगा, बट उससे पहले आप अपने यूट्यूब चैनल का क्यूआर कोड कैसे निकाल सकते हो और कैसे शेयर कर सकते हो, सब कुछ यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। सिंपली गाइस, आपको नीचे अपने यू पे क्लिक करके अपने यूट्यूब चैनल पे विजिट कर जाना है। जैसे ही आप अपने यूट्यूब चैनल पे विजिट करते हो, यहाँ पर देखो ऊपर ये थ्री आइकन आता है, आपको नजर आ रहा है थ्री आइकन, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको शेयर पे क्लिक करना है। जैसे ही आप शेयर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो, अगर आपको लिंक कॉपी करना है, किसी को शेयर करना है या किसी वेबसाइट पे देना है, तो आप यहाँ से कॉपी लिंक कर सकते हो। बट हमें लिंक नहीं चाहिए भाई, ये हो गया हमारा कॉपी लिंक। हमें चाहिए क्यूआर कोड। अब क्यूआर कोड कैसे मिलेगा? अगेन आपको थ्री आइकन पे क्लिक करना है, शेयर पे क्लिक करना है। जैसे आप शेयर पे क्लिक करते हो तो ध्यान से देखिए, यहाँ पर आपको क्यूआर कोड न्यू फीचर देखने को मिलेगा, जो कि ये सभी को मिल चुका है। अगर आपका शो नहीं कर रहा है, अभी के अभी यूट्यूब को ऐप स्टोर प्ले स्टोर पर जाकर अपडेट कर लीजिए, आपको ये फीचर मिल जाएगा। जैसे ही आपको क्यूआर कोड फीचर मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको अब आपके यूट्यूब चैनल का क्यूआर कोड मिल जाएगा। मेरे को भी मिल गया है, आपको भी मिल गया है। अब इसको पहले आपको अपनी गैलरी में सेव करना होगा, उसके बाद आप कहीं पर भी शेयर कर सकते हो। पहले क्या होता था कि यार लिंक शेयर करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती थी, लोग डरते थे लिंक शेयर करते हुए, बट यार अब टेंशन वाली बात नहीं है। आपको सिंपली क्यूआर कोड को देखो नीचे लिखा रहा है सेव टू कैमरा रोल, इस पर आपको क्लिक करना है, ऐसे सेव कर लेना है। अब आप जहां पर भी शेयर करना चाहते हो, फॉर एग्जांपल मैं व्हाट्सएप पर कर रहा हूं भाई, आप कहीं पर भी शेयर कर सकते हो। देखो ये आपकी गैलरी में आपको इस तरीके से क्यूआर कोड मिल जाएगा, आप किसी को भी शेयर कर सकते हो। अब देखिए गाइस, कोई भी सामने वाला बंदा स्कैन करता है, स्कैन वो किसी भी एप्लीकेशन से कर सकता है। काफी scanner application app store play store पर अवेलेबल है, उनसे कर सकता है। या फिर एक तरीका मैं आपको बताता हूँ, देखो ये क्रोम ब्राउजर होता है, क्रोम ब्राउजर पे आने के बाद यहाँ पर देखो ये आता है कैमरा सेक्शन, ठीक है। ये जो कैमरा का लोगो आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। और जैसे इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर अगेन आपको कैमरा पे क्लिक करना है। और अब आप देखिएगा इस तरीके से मैंने स्कैन किया और जैसे मैं यहाँ पर स्कैन कर रहा हूँ तो यहाँ पर देखो आप यूट्यूब यहाँ पर मेरे को ये देखो यहाँ पर मेरे को लिंक दे दिया है। और जैसे ही मैं ऐसे लिंक पे क्लिक करूंगा और लिंक पे क्लिक करते ही यहाँ पर देखो डायरेक्टली मेरा यूट्यूब चैनल ओपन हो गया आपके सामने। और अब वो सामने वाला बंदा इस तरीके से मुझे सब्सक्राइब इजीली कर सकता है। तो भाई ये क्यूआर कोड आप अपने सभी गली मोहल्ले दुकान पर और अपने सिटी में हर जगह पे ये क्यूआर कोड अपने चैनल का लगवा दो। इसके अलावा हर जगह आज से क्यूआर कोड सेंड करना स्टार्ट कर दो। इससे आपके जो सब्सक्राइबर है यूट्यूब चैनल पर वेरी फास्ट इंक्रीज हो गए। और जितने भी मोस्ट पॉपुलर सिटी है, आप अपने यूट्यूब चैनल का क्यूआर कोड निकलवा के बड़ी बड़ी सिटी में जाओ, वहां पर भी क्यूआर कोड लगवा दो। वहां पर लोग यार आते रहते हैं चौबीस घंटे, जैसे मेट्रो हो गया, ऐसी ऐसी जगह पर हर जगह पर अपना क्यूआर कोड लगा दो जाके।
हर लोग आपको हर सेकंड में आपको सब्सक्राइब करना स्टार्ट कर देंगे स्कैन कर करके। इसके बहुत सारे बेनिफिट है जो कि मैंने आपको बता दिया है और इससे ज़्यादा आप खुद जानते हो कि आप इससे कितना फायदा उठा सकते हो। तो वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना ऐसी और वीडियो देखने के लिए।